दोस्तों ये वीडियो छोटी सी है बट आपके लिए बहुत नॉलेज है इसके अंदर, ठीक है। मैं काफ़ी बार मुझे सवाल पूछा जाता था कि सर आजकल के Bluetooth ना या फिर यूएसबी जल्दी ख़राब क्यों होते हैं, क्यों होते हैं? उसका एक एग्जांपल मैं आपको यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ। एक ओल्ड टाइम का है, एक नए टाइम का है। ओल्ड टाइम में बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन का यूज़ करा जाता था बट आजकल बिल्कुल भी नहीं किया जाता है। मैंने इस मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी की रेंज पर रखा है और इसमें आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर हम फाइव वोल्ट देते हैं, ठीक है। तो इस पिन को यहाँ पर मैं आईसी की सभी पिनों से देखता हूँ कहाँ से कनेक्टेड है। देखिए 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 वो जो डायोड वैल्यू दिखा रहा है डायरेक्ट बीप नहीं मारा। ये देखिए, यानी कि ये यहाँ पर कहीं से भी कनेक्टेड नहीं है, जहाँ से भी आ रहा है कहीं ना कहीं बीच में या तो किसी रजिस्टर का यूज़ करा गया है या फिर डायोड का यूज़ करा गया है या फिर जीनर का यूज़ करा गया है। इसके लिए हमें देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर डायरेक्ट पाँच वोल्ट इसमें नहीं मिलती है, कहीं ना कहीं बीच में प्रोटेक्शन लगी हुई रहती थी पुराने टाइम पे, लेकिन आजकल मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए पाँच वोल्ट इसमें दे दिया जाता है और यहाँ पर देखिए ये डायरेक्ट आईसी से ही कनेक्टेड होती है। अब आपको दिखाता हूँ, ये देखिए एक तो यहाँ से कनेक्टेड है पाँच वोल्ट और ये देखिए एक यहाँ से कनेक्टेड है, ये ये देखिए जहाँ पे बीप आई थी हमारी, यहाँ पर देखिए। तो यहाँ से फाइव वोल्ट डायरेक्ट इसमें जा रही, बीच में कोई भी प्रोटेक्शन का यूज नहीं करा गया। अगर आप इसको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं एक फाइव वोल्ट की या फिर थ्री वोल्ट की जेनर यहाँ पर लगा सकते हैं। इसका वीडियो वैसे वाले ऑलरेडी बना के रखा हुआ है, तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी, ठीक है। प्रोटेक्ट कर सकते हैं आप इसके एक जेनर डायोड लगा के। जेनर डायोड का मैं आपको उदाहरण दे देता हूँ, एक, एक छोटा सा एग्जाम्पल दे देता हूँ जेनर का। तो ये जेनर है, जेनर लगानी कैसे है? जेनर का ये देखिए एक साइड को ब्लैक पट्टी होती है, एक साइड को रेड पट्टी, ठीक है। जेनर की जो रेड पट्टी है वो आपने यहाँ पर देखिए, यहाँ पर रेड पट्टी को यहाँ पर ग्राउंड पे लगाना है इस तरीके से। जेनर की जो रेड पट्टी है उसको आपने ग्राउंड पे लगाना है और जो ब्लैक पट्टी जहाँ पर ब्लैक वाला यहाँ पे ना ब्लैक वाला एक लाइन आपको मिलती है वो आपने लगानी फाइव वोल्ट वाले पॉइंट पे। इस तरीके से जेनर को कनेक्ट करना है, ठीक है। अगर आप इस तरीके से थ्री वोल्ट से फाइव वोल्ट तक के जेनर को कनेक्ट कर देते तो आपके प्रोटेक्ट हो जाता है, ओवर वोल्टेज से बचाएगा। और दूसरी चीज़ है कि गलत अगर आप इसमें कनेक्शन कर देते वो भी बचा देगा। पहले ना गलत कनेक्शन करने पर फूकता नहीं था, बस कुछ डायोड्स वगैरह या फिर जेनर वगैरह उसको प्रोटेक्ट कर देते थे और ये रिपेयर भी हो जाता था, बट आजकल के रिपेयर नहीं होते। डायरेक्ट आईसी पे पाँच वोल्ट दी जाती है और डायरेक्ट ये जो लाइन है यहाँ से इसमें आईसी में ही आ रही है, बीच में कोई भी प्रोटेक्शन कोई भी फ्यूज वगैरह का इस्तेमाल नहीं किया गया, ठीक है, इसलिए ख़राब होते हैं। तो मैनुअली आप इसमें जेनर लगा के प्रोटेक्ट कर सकते हैं। बाकी देखिए आपको मैंने दिखा दिया किस तरीके से ये मल्टीमीटर का फास्ट रिस्पॉन्स होता है, इसीलिए मैंने आपको इसमें बजर में दिखा दिया है, ठीक है। फिर से आपको दिखा दूँ तो यहाँ पर देखिए फाइव वोल्ट में इसको रख लिया। अब यहाँ पर आपको दिखाता हूँ किसी भी पॉइंट में बजर नहीं मिलेगी। देखिए कुछ ना कुछ जो वैल्यू दिखा रहा हूँ डायोड वैल्यू आएगी, क्योंकि बीच में डायोड डायोड कहीं ना कहीं पे लगी हुई रहती ही है, कहीं पे भी आपको यहाँ पर शॉर्टिंग नज़र नहीं आएगी, ठीक है। तो इस तरीके से पहले के प्रोडक्ट ये जाते थे, लेकिन आईसी तक अगर आपका जो है ना ओवर वोल्टेज पहुंच गया तो पुराने वाले भी ख़राब हो जाते हैं, ऐसा नहीं है। ओवर वोल्टेज कभी-कभी आईसी को फूक देता है। लेकिन पहले के जो ब्लूटूथ आते थे वो कहीं ना कहीं अपना मतलब मुझे काफ़ी सही लगते थे। आपकी क्या राय है, आपने कितने फूके हैं, कमेंट करके ज़रूर बताना। चलिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर करना ना भूलिए।